बैठ जाओ आराम से उस बच्ची के पीछे।
पूजनीय संत समाज, सम्माननीय सज्जनों,
हाँ चंचल।
माताओं एवं बहनों, Guru Purnima का जो शब्द है, ये शब्द ही अपने आप में बहुत भारी भरकम अर्थ लिए हुए है। गुरु और पूर्णिमा। गुरु का अर्थ ही होता है गरु। राजस्थान में जाइए तो वहाँ गरु ही कहते हैं, गुरु नहीं कहते, गरु जी। और गरु का अर्थ होता है वजनदार, जो श्रेष्ठ हो, जिसमें कुछ विशेष खासियत हो, वो गुरु होता है। और गुरु कहते ही हैं, गुरु माने अंध, गु माने अंधकार, रू माने प्रकाश। जो साधकों को, जिज्ञासुओं, मनुष्यों को अंधकार से प्रकाश की ओर ले जाए, जो दुख और आसक्ति मोह की धारा से हमें शांति, संयम, त्याग और सदपथ की ओर ले जाए, वो गुरु होता है। गुरु तो वैसे अनेक प्रकार के कहे गए हैं। दुनिया में कहीं भी किसी से जब कुछ सीखा जाता है तो सिखाने वाले को गुरु कहते हैं। लेकिन गुरु से एक और भारी भरकम वजनदार जो अर्थ को प्रकट करता है, वो शब्द है सदगुरु। गुरु भी अपने आप में पूर्ण है, लेकिन आखिर और कोई शब्द नहीं तो अन्य कुछ बताने वाले को भी गुरु कह दिया जाता है। इंग्लिश में उसका तो और बड़ा हल्का शब्द है master. वहाँ गुरु शब्द नहीं, master कहते हैं। master का कोई अपना मतलब नहीं होता अध्यात्म में। लेकिन गुरु जो है, कोई हमें कपड़ा सिलना सिखावे, गाड़ी चलाना सिखावे, मशीन बनाना सिखावे, कंप्यूटर चलना चलाना सिखावे, वो सब गुरु कहलाते हैं। लेकिन जो गुरु का खास अर्थ होता है वह है कि संसार से लौट करके हमें अंतर्मुखता का बोध दो दे, जो आत्मा का जो हमें विचार और ज्ञान दे और उसके बारे में जो निर्देश करे वह गुरु है, और उसे ही फिर सदगुरु कहते हैं।
सदगुरु की संसार में बड़ी आवश्यकता है। जितना एक doctor, master, engineer, Vakil, नेता, वैज्ञानिक आदि आदि लोगों की जरूरत है, उससे बहुत ज़्यादा किसी संत और साधक की जरूरत है। और साधक संत ही सदगुरु होते हैं। गुरु की कोई अलग पहचान नहीं होती है कि उनकी कोई अलग से पहचान हो, उनकी कोई चिन्हारी हो, उनका रूप रंग कुछ अलग ढंग का हो, ऐसा नहीं है। गुरु एक मन स्थिति है, जीवन की वो एक दशा है, वो एक परिणाम है। वो धीरे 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 वो दशा आती है। साधना का क्रमिक विकास करते करते मन की एक वो ऊंचाई आती है जब वहां पर गुरुत्व जागृत होता है। और जब गुरुत्व आ जाता है तब कुछ लोग होते हैं जो साधकों को, भक्तों को दीक्षा दे करके और उनको भी परमार्थ पथ में, कल्याण पथ में लगाते हैं। और कुछ लोग होते हैं वे अपनी साधना में मस्त रहते हैं और किसी को बहुत शिक्षा दीक्षा देने के चक्कर में नहीं पड़ते हैं। लेकिन दोनों पहुंचे हुए हैं। इन्हीं में से जो साधकों को निभाते हैं, भक्तों को दीक्षा दे करके परमार्थ की यात्रा कराते हैं, अथवा साधकों को दीक्षा दे करके वैराग्य का जीवन उनको जीने के लिए प्रेरित करते हैं और उनको साथ में निभाते हैं, वे ही सदगुरु हैं। और जो अपने आप की साधना में मस्त हैं उसे संत कहते हैं। संत और सदगुरु में बस इतना ही अंतर है और दोनों की दशा एक होती है। गुरुदेव जी की एक पुस्तक है कल्याण पथ। सबको इन पुस्तकों को, ऐसे विचारों को पढ़ना जरूरी होता है। कोई व्यक्ति engineer होना चाहे, doctor, master होना चाहे तो पढ़ना जरूरी होता है ना। आजकल बच्चे देखो आगे प्रमोशन लेने के लिए और किसी बड़ी पोस्ट पर जाने के लिए कितना पढ़ाई करते हैं, और बिना पढ़े कैसे वो पहुंच सकते हैं आगे। और ये साधना के क्षेत्र में, धर्म परमार्थ कल्याण के क्षेत्र में हम मेहनत कितना करते हैं, और मेहनत नहीं करेंगे तो लाभ फिर कितना होगा। यहाँ भी मेहनत होनी चाहिए। यही जीवन का परम फल है, यही हमारी परम आवश्यकता है। और इसके लिए अगर मेहनत नहीं किया जाएगा, चेष्टा नहीं की जाएगी, सत्संग नहीं किया जाएगा, अध्ययन और मनन नहीं किया जाएगा, समय नहीं निकाला जाएगा और जीवन व्यवहार में वो सजगता सावधानी नहीं रखी जाएगी, तो फिर उड़ते हुए कोई काम नहीं होता है।
व्यवहारिक जगत में कितना लोग मेहनत करते हैं, दुकानदारी के क्षेत्र में, नौकरी के क्षेत्र में, व्यापार में, खेती और किसानी में कितना लोग रात दिन एक करके भाग दौड़ करके मेहनत करते हैं, और Man Ki Shanti के लिए बस फ्री में सब हो जाए। और इसकी भी एक अपनी लंबी श्रृंखला है। पूरा काल से हमें गुमराह किया गया है। इन गुरुओं के नाम पर ऐसे ऐसे पुजारी, पंडा, पंडित लोग मिलते रहे और जो हमें झूठी दिलासाएं देते रहे, और ये उनका अपना स्वार्थ था। और इस अपने स्वार्थ के आड़ में समाज को कितना गुमराह किया गया है। बताया जाता रहा कि कुछ करने की जरूरत नहीं है, बस गंगा में स्नान कर लो, काम हो जाएगा। अमुक तिथि को उपवास कर लो, काम हो जाएगा। वहां जा कर के मंदिर में भगवान के दर्शन कर लो, काम हो जाएगा। और बड़ी बड़ी बातें कही गई और जिसमें कुछ भी सार ना रहा। और हम लोगों को क्या चाहिए? यही सस्ता सौदा, और इन्हीं में मेहनत कोई नहीं करना चाहता। अब मजबूरी है, बिना दुकान गए पैसा नहीं मिलेगा, इसलिए जाते हैं, समय से बैठते हैं। मजबूरी है, बिना पढ़े कहीं नौकरी नहीं लगेगी, फिर ऐसे घूमना पड़ेगा, इसलिए पढ़ते हैं लोग, तो वहाँ मजबूरी में करते हैं, मेहनत वहाँ भी नहीं करना चाहते, लेकिन अब बिना किए काम ही नहीं होगा। और फिर आज बिना पैसे के कहते हैं फिर दो कौड़ी का आदमी है। तो अगर भौतिक जगत में हमें कुछ करना है, कुछ सुविधाएं चाहिए और कुछ समाज में थोड़ा नाम प्रतिष्ठा कमाना है, तो लोग मेहनत करते हैं। बचपन से यही उनके जहन में भरा जाता है। छोटा बच्चा है तभी कहा जाता है, बेटा तुम पढ़ोगे लिखोगे तो तुम्हें बंगला मिलेगा, गाड़ी मिलेगी, कार मिलेगी, सुविधाएं मिलेगी, सब मिलेगा। तो यही लक्ष्य बना दिया गया, उसके चित्त में वही भरा गया और फिर उसको डांट कर, फटकार कर, समझा करके यही सिखाया बताया गया, करते हैं लोग। लेकिन Man Ki Shanti के बारे में कौन बताने वाला है? न कोई शिक्षण संस्थान है, न कोई कोचिंग सेंटर है, और ना कोई माता पिता बताने वाले। वे ही नहीं इस पथ पर चलते हैं, फिर वो बताएंगे क्या? स्वयं वही आसक्ति, मोह, दुर्गुण, दुर्व्यसन, विवाद, कलह की जिंदगी जी रहे हैं जो, वो क्या बताएंगे? और ना कोई वकील साहब, ना doctor साहब, ना master साहब, ना नेता साहब, कोई ये बात बताने वाला नहीं है। शून्य संसार में।
शांति की जहाँ पर सीख मिले, जहाँ से हमें वो प्रेरणा मिले आत्मज्ञान की, सदाचार की, जीवन कल्याण की, चारों तरफ सन्नाटा छाया हुआ है, जंगल का राज है। और जो कुछ हो रहा है तो बस झूठे ही गुहार लगाई जा रही, बिन बस्ती का देश। जहां पर बस्ती नहीं है वहां पर जाकर के कोई भिक्षाटन करे तो कितना पाएगा? कुछ नहीं पाएगा। ऐसे ही यहाँ जहाँ पर लोगों को थोड़ी भी परवाह नहीं है कि मन हमारा शांत हो, इंद्रियों में संयम हो और मन में विवेकवान संतों के लिए श्रद्धा और भक्ति हो, आत्मज्ञान की हमें हमारी भूख मिटे और हम शांति का अनुभव करें। कितने लोग इस बात को सोचते हैं? रुपए मिले, पैसे मिले, धन मिले, जमीन मिले, मकान मिले, पद प्रतिष्ठा, मान सम्मान, जय जयकार मिले, ये सबकी भूख होती है और इसमें लोग आगे बढ़ते हैं, काम करते हैं। लेकिन हमारे मन में वो दशा आवे जीवन की, परम शांति का अनुभव हो, इसको हम नहीं सोचते हैं। और बिना इसको सोचे जीवन की सारी क्रियाएं व्यर्थ है। हमें यह काम करना चाहिए, इसके लिए परिश्रम करना चाहिए, इसकी तैयारी होनी चाहिए। और इसके लिए सहायक कौन है? सदगुरु और संत हैं। उन्हीं सदगुरु की याद में साल भर में एक दिन के लिए लोगों ने सोचा, संतों ने, महापुरुषों ने, या किसी भी आध्यात्मिक धार्मिक क्षेत्र के लोगों ने, भाई हर चीज़ का अपना एक दिन मनाया जाता है, mother mother day, father day, और शिक्षक day, doctor day, yoga day, क्या क्या डे मनाया जाता है। तो शांति डे भी तो होना चाहिए कोई, जो गुरु पथ में चल करके जहाँ से वो प्रेरणा मिले, तो उसके लिए भी तो कोई एक दिन होना चाहिए। तो अच्छी बात है, वो है Guru Purnima. तो Guru Purnima का ये त्यौहार है और ये केवल त्यौहार मनाने के लिए नहीं है, ये एक नई सीख, नई एक प्रेरणा, नए एक विचार लेकर के हम यह काम करें और मन के लिए हम इसके लिए संवेदना अपनावें और अपने जीवन में देखें कि इन चीज़ों के लिए हमें कितना सजग होकर के अपने मन को, अपने स्वभाव को, अपने विचार और जीवन आचरणों को हमें कैसे पवित्र करना चाहिए, इन चीज़ों के लिए हमें ख्याल करना चाहिए। हमारे जीवन में ये इसकी कितनी आवश्यकता है। हमारे जीवन में शांति, सदाचार, सदकर्म, इन चीज़ों को जब तक हम अपनाएंगे नहीं और गुरु और संतों की संगत में लग करके वो प्रेरणा नहीं हम लेंगे, उस पथ पर चलेंगे नहीं और उसके लिए हम प्रगति नहीं करेंगे तो काम होगा नहीं। संत सहायक जीव के संत ही पार लगाए, औरन से आ होए नहीं जो भ्रम भूल भगाए। तो जहाँ भी कहीं भी हमें अगर कल्याण की दिशा में आगे बढ़ना है तो सबसे पहले हम परमार्थ पथिकों का सहारा तो चाहिए ही। जिस दिशा में आगे बढ़ना हो उसके कुछ सहयोगी लोगों की जरूरत होती है, और साधना पथ में आगे बढ़ना है तो ऐसे साधकों, संतों, साध्वियों की संगत चाहिए, ऐसे विचार चाहिए। तो उसके लिए वे संत गुरुजन हैं और इन गुरुजनों से जुड़ करके हमें इन बातों की गहराई में जाना चाहिए। तो गुरु बताते क्या हैं, इन चीज़ों को हम सीखें। गुरु बताते हैं कि बाहर से, संसार से जो चारों तरफ हमारे मन और इंद्रियों की दौड़ है वो विषयों की तरफ है, संसार की तरफ है। हमारे पास पांच ज्ञानेंद्रियां हैं, आँख, नाक, कान, जीभ, चाम, ये पांच ज्ञानेंद्रियां। और इन ज्ञानेंद्रियों से हम पांचों विषयों को रात दिन देखते हैं। पंच विषयों को ग्रहण करने की जो शक्ति है, साधन है, वो हमारी इंद्रियां हैं। और इंद्रियों से हम संसार को जान जान करके कितना बाहर भटकते हैं। इसी में फिर राग द्वेष करते हैं, मोह वैर करते हैं, कलह कल्पनाओं में फंसते हैं और नाना प्रकार की आसक्ति, अहंकार, अज्ञान की कमाई कर करके हम अपने मन में कितना कूड़ा कबाड़ इकट्ठा करते रहते हैं। लेकिन कोई ऐसे जब साधक मिलते हैं, संत मिलते हैं, तो वो हमें अंतर्मुखता की प्रेरणा देते हैं। बाहर से लौटो। उपनिषद चिंतक ऋषियों ने इसके बारे में बहुत मनन चिंतन पूर्ण बातें कही है और सभी साधकों और संतों का एक मत से यही उनके उपदेश थे। ऋषि कहते हैं, परांच खान तृण स्वयंभू तस्मात् परांच पश्चत नान्तरात्मन। ऋषि कहते हैं, परांच खान वितृण स्वयंभू, प्रकृति ने हमारी इंद्रियों को बहिर्मुख बनाया है। कितनी ज्ञानेंद्रियां हैं? पांच, आंख, नाक, कान, जीभ, चाम। ये सिद्धांत का विषय है। सब साधकों और भक्तों को इन चीजों को मनन चिंतन करना चाहिए। हमारे जीवन का यह विषय है। हम इतिहास, भूगोल, गणित, विज्ञान आदि खूब पढ़ लेते हैं, लेकिन जीवन को नहीं पढ़ पाते हैं हम।
परांच खानी, ये जो खानियां हैं बाहर, हमारे पास पांच ज्ञानेंद्रियां और पांचों ज्ञानेंद्रियां बहिर्मुख हैं। आंखें हमें क्या दिखाती हैं? बाहर संसार को हम आंखों से देखते हैं, आत्मा को तो नहीं देखते हैं। आंखों से बाहर देख देख करके और विषयों में लुभा लुभा करके कितना दुख बटोरते हैं ना। चीजों को देखें, पेड़ पहाड़ को देखें, नर नारियों को देखें, रुपए पैसे को देखें और नाना रूप रंग को देख करके आकर्षित होते हैं और फिर कहीं द्वेष बनाते हैं। दुश्मन को देखे, बैरी को देखें, सर्प बिच्छू को देखें, बाघ भालू शेर चीता को देखें, गंदगी को देखें, वहां से घृणा करते हैं। राग और द्वेष इन इंद्रियों के माध्यम से हम अपने अंदर भर रहे हैं। पांच नदियों के माध्यम से हम अं-, अपने अंतःकरण को भर रहे हैं विषयों से, और वहां कितना दुख इकट्ठा हो रहा है। गुरु बताते हैं कि कैसे देखना चाहिए। साधन तो हमारे पास है, लेकिन साधन को प्रयोग करने की कला जब तक नहीं होगी। पुस्तक तो सबके पास है, पुस्तक पढ़ करके क्या कोई एम ए बी ए पढ़ सकता है, पास हो सकता है? दवाइयां तो मेडिकल में खूब मिलती है, लेकिन doctor के बिना मेडिकल से खरीद करके क्यों नहीं हम रोग को ठीक कर लेते? रोगी और दवा के बीच में एक doctor की जरूरत होती है। डिग्री और शिक्षा और शिक्षार्थी के बीच में एक शिक्षक की जरूरत होती है। इसी प्रकार दुख और मनुष्य के बीच में एक गुरु की जरूरत होती है। बस इतना ही गुरु का महत्व है। और ये महत्व कम बड़ी बात है। हमारे घर में जमीन में धन गड़ा हुआ है, हमें पता नहीं था, और पता ना होने से हम बड़ी गरीबी का जीवन जी रहे थे, भूखे प्यासे, अभाव और असमर्थता में गुजारा कर रहे थे। किसी ने आकर के बताया कि अरे तुम्हारे घर में ही धन गड़ा है, अपार धन है, और उसका उपयोग करो, खोदो। हमने खोदा, निकला, बहुत धन हो गया, माला माल हो गए। अब तो क्या पूछना। अब देखिए, उस धन जो गड़े हुए धन, गड़ा हुआ धन था, हमारे ही घर में था, हमारा ही था, लेकिन हमें पता ना होने से हम गरीबी की जिंदगी जी रहे थे ना। तो उस बताने वाले ने मानो हमें ना देते हुए उसने दिया, क्योंकि हमें पता ही नहीं था। वो ना बताता तो हमारी सारी जिंदगी निकल जाती और हम गरीबी में ही बिता देते और उसका पता ना पाते, उसका लाभ ना ले पाते। तो उसने अपने पास से ना देते हुए भी मानो हमें अपने पास से दिया।
और हमारा धन होते हुए भी हमें पता नहीं था, इसलिए हमारा होते हुए भी मानो हमारा नहीं था। बस ऐसे ही आत्मज्ञान और आत्म शांति की बात है। हमारा स्वरूप शांति स्वरूप, कल्याण स्वरूप, मुक्त स्वरूप है, लेकिन ये गड़ा हुआ धन की तरह है, हमें ही पता नहीं है। उसको बताने वाले किसी bodhwan साधक दृष्टा जो अंतर्मुखी हैं, वे संत और गुरु हैं। और गुरु ने बताया कि तुम कहाँ बाहर भटक रहे हो, अपनी तरफ लौटो, अपने को पहचानो, तुम स्वयं शांत स्वरूप हो, मुक्त स्वरूप हो। और जब उन्होंने बताया, हमने अंतर्मुख होकर के अपने मन इंद्रियों को शांत करके और अपने बाह्य भाग दौड़ को स्थिर करके जब अपनी तरफ देखा, तब लगा कि वाह, जैको खोजत सो खुद हम ही। और हम शांत हो गए, मस्त मस्त हो गए। वैसे ही जैसे मृगा कस्तूरी कुंडल बसे मृग ढूंढे मन माही, तैसे घट घट राम है दुनिया जानत नाही। जो तिल माही तेल है, जो चकमक में आग, तेरा साईं तुझ में जाग सके तो जाग। तो हमें अपने आप का पता चला। किसने दिया पता? सदगुरु ने। बस इतना ही सदगुरु का महत्व है हमारे जीवन में। लेकिन यह महत्व हमारे जीवन में पूरब से पश्चिम हमें कर देता है। हम जा रहे थे, हमें जाना था दिल्ली, और विपत में चले जा रहे थे कलकत्ता की ओर। किसी ने कहा कि भाई दिल्ली इधर नहीं है, इधर से चलो। और जब उधर चल पड़े तो बस थोड़ा सा पीठ घुमाने का अंतर था, और जैसे पीठ घुमाए फिर सीधी दिशा हो गई। और वही ना करने से हमारी सारी क्रिया, सारा उत्साह, सारा प्रेम, सारा खर्चा सब व्यर्थ हो रहा था ना। ऐसा ही है, समुद्र के किनारे जाइए तो जब समुद्र की ओर देखेंगे तो क्या दिखेगा? पानी ही पानी, पानी ही पानी, जहां तक नजर जाएगी पानी ही पानी। लेकिन बस पीठ घुमा दीजिए उधर से, और पीठ घुमाने के बाद फिर क्या दिखेगा? संसार। ये दृश्यमय प्राणी पदार्थों से, प्रकृति से भरा हुआ संसार दिखेगा। बस ऐसे ही है, जब हम आंखें मूंद करके अपनी तरफ देखते हैं तो मेरा अपना शांत स्वरूप, आत्म साक्षी ज्ञान की स्थिति दिखती है, परम कल्याण की स्थिति दिखती है। इधर ध्यान दें सब लोग।
और जब मैं अपने से पीठ कर देता हूं अपनी तरफ से, तब फिर मुझे चंचलता से भरा हुआ, काएं काएं भाएं भाएं करता हुआ, दुख क्लेश शोक संताप से भरा हुआ संसार दिखता है। अब हम निर्णय करें कि हमें क्या चाहिए, शोक संताप से भरा हुआ संसार चाहिए कि शांत और परम स्थिति जो मेरी अपनी दशा है वो मेरा स्वरूप, निज स्वरूप वो चाहिए। अगर वो चाहिए तो फिर हमें सदगुरु की जरूरत है। सदगुरु की महिमा अनंत, अनंत किया उपकार, लोचन अनंत उघारिया अनंत दिखावनहार। इसलिए ऐसे बोधवान, कल्याण स्वरूप, आत्मद्रष्टा, निज स्थितवान और संसार से विरत विवेक संपन्न जो सदगुरु हैं, उनके प्रति भक्ति भाव रखना कितनी जरूरत है। हम सब साधकों को ऐसे महान आत्म स्थितवान सदगुरु के चरणों में श्रद्धा रखनी चाहिए। बिना श्रद्धा के कभी भी हम जीवन में कल्याण की ऊंचाई पर नहीं चढ़ सकते। संसार की चीजें बिना श्रद्धा के मिल जाती हैं। हम दुकान में जाएं, मोबाइल खरीदना है तो पैसा दें और मोबाइल ले आवें, दुकानदार पर श्रद्धा नहीं करनी पड़ेगी। लेकिन गुरु के ज्ञान को अगर प्राप्त करना है, उससे लाभ लेना है, तो गुरु से जा करके उनको दक्षिणा दे करके केवल ज्ञान नहीं मिल जाएगा। दक्षिणा दें या ना दें, लेकिन उनके प्रति श्रद्धा रखना, भक्ति भाव रखना और अपने अंतःकरण को कोमल करके उनमें समर्पित होना, इसकी बड़ी जरूरत है। और अगर यह नहीं होगा तो चाहे दक्षिणा दे आवें और चाहे जितना बड़े विद्वान हो जाएं, चाहे जितना पढ़ लिख लें, चाहे जितना धनवान हो जाएं, बिना श्रद्धा के यह काम नहीं हो सकता है। इसलिए भक्ति की जरूरत है। स्वामी शंकराचार्य ने कहा है, मुक्ति कारण सामग्राम भक्तिरेव गरीयसी स्वस्वरूपानुसंधानम भक्तिरिति विधीयते। मुक्ति के कारणों में, मुक्ति हो प्राप्त करने के लिए जितने साधन हैं, जितने कारण हैं, उसमें अनेक हैं। मुक्ति कारण सामग्राम भक्तिरेव गरीयसी, लेकिन उसमें भक्ति सर्वश्रेष्ठ है। भक्ति भक्ति ही मुक्ति की मंजिल को प्राप्त करने के लिए मुख्य निशानी है। भक्तिरेव गरीयसी, लेकिन स्वस्वरूपानुसंधानम भक्तिरिति विधीयते। और सबसे बड़ी भक्ति यह है कि हम श्रद्धा करके सदगुरु से जुड़ करके स्वस्वरूप का अनुसंधान करें। सदगुरु से जुड़ना हमारे जीवन का लक्ष्य नहीं है कि जा करके सदगुरु की से अब भक्ति करें, उनके पैर छुएं, उनको नहलावें, धुलावें, खिलावें, पिलावें और हर चीज़ से उनको सुसज्जित करें। ये हमारे जीवन का लक्ष्य नहीं है।
लक्ष्य है स्वस्वरूपानुसंधानम भक्तिरिति विधीयते। सदगुरु की भक्ति इसलिए करते हैं कि हमें स्वस्वरूप की प्राप्ति हो, स्वस्वरूप की स्थिति हो। ये वैज्ञानिक अध्यात्म है। इस अध्यात्म की जरूरत है। अध्यात्म विश्वास नहीं है। कुछ लोग कहते हैं विज्ञान से बढ़कर कुछ नहीं है, तो क्या अध्यात्म विज्ञान से कुछ अलग चीज है? हाँ, ये भौतिक विज्ञान नहीं है, ये आध्यात्मिक विज्ञान है। और इस अध्यात्म के विज्ञान को जब तक नहीं समझ समझेंगे, भौतिक विज्ञान में भागते दौड़ते रहें, वहाँ शोक मोह करते रहेंगे। हाँ, चीजें मिल जाएंगी, खाने पीने को, रहने बसने को, देखने सुनने को, चलने फिरने के लिए नाना सुविधाएं मिल जाएंगी, लेकिन शांति नहीं मिलेगी। और शांति की बड़ी जरूरत है। और बिना चीजों के भी आप अगर शांति मिल गई तो बहुत सुख का अनुभव करेंगे, परम आनंद है। और चीजें बहुत है, मन बेचैन है, तो क्या होगा? आज इन कोठी बंगलों में और कारों में चलते हुए लोगों के यहाँ आत्महत्याएं हो रही हैं। वहाँ चीजों की कमी नहीं है, तो चीज बड़ी नहीं है, चीजों से ऊपर जो हमारी अपनी दशा है, परम शांति परम स्थिति, वो श्रेष्ठ नहीं सर्वश्रेष्ठ है। उससे बढ़कर क्या उसकी बराबरी में दुनिया की कोई चीज नहीं है। इसलिए हम सबको उस परम शांति के लिए भूख होनी चाहिए और उस भूख को मिटाने वाले उस शांति के बोधदाता सदगुरु हैं। इसलिए हम सबको सदगुरु के पास जा करके उनके चरण शरण हो करके, विनम्र हो करके हमें उनसे यह ज्ञान की प्राप्ति करना चाहिए। आज इस Guru Purnima के अवसर पर आप सब लोग एकत्रित हुए, आप सबको नमन करते हुए उन महान आत्मद्रष्टा और बोधदाता सदगुरु के चरणों में मैं पुनः बारंबार श्रद्धा सुमन समर्पित करते हुए अपनी वाणी को यहीं पर विराम देता हूँ। बोलिए सदगुरु देव की जय।